Hello kids, आजहां पढ़ेंगे chapter 5, the food we eat and water we drink, हम खाने को खाते हैं और पानी को पीते हैं, hello I am Pintu, hello I am Mintu, we both are friends, today we learn about food and water, दोनों Pintu और Meat की क्या है? दोनों friends हैं और इन लोग क्या के बारे में पढ़ेंगे? food and water, food, the thing we eat is called food, all of us eat food to live, we eat different kinds of food, food give us energy to work and play, it make us strong and healthy, it help us to grow food, protect our body from illness, we should eat all type of food, food मतला खाना, जो हम खाते हैं उसको क्या बोलेंगे? food, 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 खाना, जो चीज़ को म क्या बढ़ते हैं उसको क्या बढ़ेंगे? food, all, आप और सब को जिंदर रहने के लिए क्या की जुरुदपी है? खाना की, और हम लोग अलग अलग तरह के खाना खाते हैं, food हमको क्या बारेते हैं, energy देते हैं जिसे हम काम कर पाते हैं फूट की खाने की मदल से हम क्या कर पाते हैं ग्रो कर पाते हैं और यह हमारे बाड़ी को बिमारियों से बचाते हैं तो हमें सभी तरह की खाना को खाना चाहिए जैसे कि हमें हर रोज अलग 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 वराटी के खाना खाना चाहिए ठीक है जैसे कि फ्रूट एंड वेजिटेबल हमें फलर सबजी खाना चाहिए एग एंड मिल्क दूदर अंडे खाना चाहिए सीरियल्स एंड ग्रैंज फीज एंड मीट नट एंड आइल बटर एंड चीज यह सारे चीज़ों को हमको हर रोज खाना चाहिए ठीक है फीर है remember food like fish, egg, milk and pulses help us to grow खाना जैसे कि क्या है फीज, egg, milk, pulse है यह हमको क्या में मदद करता है ग्रो करने में बढ़ने में मदद करता है food like rice, sugar and butter give us energy, चावाल, sugar, butter यह सब क्या में मदद करता है हमारे energy रेने में हमको energy मिलती इसे fruit और vegetables हमको क्या रखता है healthy रखता है to be healthy, strong and full of energy, we should eat all kind of food अगर हमको healthy रहना है, strong रहना है और हमारे सरीन में हमेशा energy रहे तो हमें सभी तरह के खाना खाना चाहिए बेबी जो होते हैं वो सिर्फ क्या पीते हैं? दूद पीते हैं meals in a day, breakfast, the meal that we take in the morning is called breakfast, lunch, the meal that we eat in the afternoon is called lunch snacks, a short meal in the evening is called snacks, dinner, meals we eat at night is called dinner breakfast, जब हम सुबा खाते हैं उसको क्या बोलेंगे? breakfast, lunch, जब हम दो भर में खाना खाते हैं उसको क्या बोलेंगे? lunch और जो साम का छोटा सक, meals होता है, खाते हैं उसको क्या बोलेंगे? snacks, फिर होता है रात, रात को जब हम खाना खाते हैं उसको क्या बोलेंगे? dinner, taking breakfast, देखो सुबा, taking breakfast, taking lunch, taking dinner, ठीक है? फिर आता है water We should save water, it should not be waste हमें पानी को बचाना चाहिए, waste नहीं करना चाहिए Our body need water along with food We must drink at least 8 to 10 glasses of water in a day We should drink clean and fitted water We should store water at clean place Water should be kept covered, water is our life हमें खाना के सासा समको किसकी जर्रत पढ़ती है पानी की भी जर्रत पढ़ती है हमें एक दिन में कम से कम 8 से 10 गिला समको क्या पीना चाहिए पानी पीना चाहिए हमें कैसे पानी पीना चाहिए साप और फिल्टर हुआ water पीना चाहिए पानी को हमेशा साब जगह में रखना चाहिए और उसको कवर्ट करके धक के रखना चाहिए कि वाटर क्या है हमारी जिन्दगी है Good Habits Take your meal at fixed time Wash your hand and mouth before and after every meal Do not eat uncovered food Always drink fresh water We should not waste water and food Always eat all types of fruit and vegetables Good Habits अच्छी आदते कौन कौन से खाना में ठीक है Take our meal हमें जब भी खाना खाएंगे तो हमारे जोब meals होते हैं वो fixed time होना चाहिए खाना खाने का time निस्चीत होना चाहिए उसी टाइम में हमको सही खाना खाना चाहिए खाने से पहले खाने के बाद हमें hand और mouth को दोनों को धोना चाहिए Do not eat uncovered हमें बिना ढखका हुआ वाले खाने को नहीं खाना चाहिए हमें इसा साब पानी पीना चाहिए और हमें खाना और पानी दोनों को वेस्ट नहीं करना चाहिए और हमें हमेशा सभी तरह के fruits और vegetables को खाना चाहिए Clear फिर आता है Important point to remember Food is essential to survive Food helps us to grow It gives us energy Food keeps us strong and healthy Babies drink only meal Meal we take in the morning is called breakfast Lunch we take in the afternoon Meal we eat at night in cold dinner We should drink plenty of water